हारुफिक्स सैमसंग S20 FE ताच स्क्रीन नौट वर्किंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों सुआगर आप सभी का तिकराच यूटुब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के डिवाइस में ताच स्क्रीन नौट वर्किंग प्रॉब्लम सॉल्फ किसे कर सकते हैं अगर दोस्तों ताच स्क्रीन काम नहीं करें यहाँ पर दोस्तों आप हार्डवेर प्रॉब्लम फेस करें या फिर सॉफ़वेर के रिलेटेट अगर सॉफ़वेर के रिलेटेट कुछ भी इश्यू है त तो यहाँ पे दोस्तों कई बार तास्क्रीन इश्यूस मॉबाइल के वज़े से भी क्रेट होते हैं तो पेले हमें वह फिक्स करके देखना होगा ठीक है अगर हाड़वेर के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम नहीं है तो डेफिनेटली हो जाएगा आपका प्रॉब्लम सॉल सकते हैं चले दोस्तों फिजियो शूरू करते तो सबसे पहले चीज्स दोस्तों यहाँ पे अगर तास्ट्रीन mails करने के देख सकते हैं किवर दोस्त क्या होतं मोबाइल लेक करते उusके वज़े से भी टाच कैसे चेक करेंगे वह भी देखने सकते हैं तो यहाँ पर जैसी क लेगिंग तो यह सब प्रॉब्लें होने के वज़ए से भी आपको इश्यू आते हैं ताच में तो वह सब भी आपको फिक्स करना है लेकिन सबसे पहले रिच्टार्ट करके देखना है रिच्टार्ट से कम बनते ठीक है अगर रिच्टार्ट से काम नहीं बन रहा है तो दोस् तो उनके वज़े से प्रावलेम आते हैं ठीक है तो उनको एक बार रिमूव करके अच्छे से साफ करके देखे अपने स्क्रीन को और यूज करके देखे अगर प्रावर्म इसी चीज के वज़े से आ रहा है अगर नहीं आ रहा है नहीं हो रहा है problem solve तो दोस्तों दूसरा issue हो सकते हैं क्योंकि यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे लोगों को problem solve होते होई दिखा है इस तरीके से ठीक है इसलिए मैं आपको यह suggest कर रहा हूं तो अगर problem solve नहीं होते हैं तो मोबाइल सेटिंग बर जाकि स्टोरेज चेक करें कितने स्टोरेज खाली है एटलिस 40% खाली होना चाहिए तो मोबाइल स्टोरेज को clean up किरें जंक्स फाइल क्लें कीजिए क्ष क्लीन कीजिए सारे साथ application है बहुत सारे unused application उनको डिलेट कीजिए कोई भी बैड अप्लिकेशन ने बैड अप्लिकेशन को भी डिलेट करें बैड अप्लिकेशन दोस्तों वह होते जो आप unknown website से इंस्टोर करते हैं ठीक है तो वह भी एक harmful अप्रफ़न पे अजा इन्फौरमिशन मिलेगा उसमें जाकर built number है बिल्ट नमबर पे क्लिक करके आपको क्या करना है कि developer option को имabel करना है साथ बार कि करके ठीक है उसके बाद कि आपको दोस्तों यहाँ पे नीचे के तरफ आना है और यहाँ पे आपको मिलेगा पौिंटर कुछ इस तरह के से आपको ड्रोव करके देखना है अगर ताच में एक भी प्रॉलम नहीं है। तो कंटिन्यूसलि आप सक्ष्क쉬 कर सकते reality अगर ताच में प्रॉब्लम है तो यह इस तरह के से रिश्टार्ट होते जाएगा एक भी आपको कंटिन्यूस राणिंग पर ड्रो करने का उप्षिन नहीं मिलेगा यह चीज़ आपको चेक करना है तो इसको मैं आफ कर दराओ अभी दोस्तों आपने देखा यहाँ पर कैसे ह अब्डेट आया हुआ है तो आप अपडेट ही करके देखें मोबाइल सौफ़ेर को डिरेकली मोबाइल सौफ़ेर अपडेट करने के बाद अगर आपका कोई भी इश्यू है फिक्स हो जागा प्रॉब्लम है अगर हेंगिंग लेगिंग का कुछ भी इश्यू रहते हैं तो general management reset and then factory data reset करके आपको mobile clean up करके देख सकती है ठीक है तो यह भी एक solution आप करके देख सकते हैं लेकिन दोस्तों मान लेजे वाइनी चांस सारे solution करने के बाद भी आपको same problem आ रहा है तो फिर आपको क्या करना है तो दोस्तों यहाप आपको technician के मदद लेना पड़ेगा क्या सब्सक्राइब का इश्यों हो सकते हैं ठीक है और अगर आपके स्क्रिन वगयरा डेमेज्ट है तो उसके वज़ेंश से बहुत सकते तो इस